अस्सलाम वालेकुम, welcome to ESY Learning. Today we are going to discuss exercise 2.4। इस एक्सरसाइज को स्टार्ट करने से पहले आपके प्रीवियस कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए। चलते हैं एक्सरसाइज की तरफ। आपके पास स्लोप के दो फार्मूलाज हैं, ये बेसिक फार्मूलाज हैं जो आगे आपकी पूरी एक्सरसाइज में हेल्प करेंगे। अगर आपको कोई एंगल गिवन हो तो आप स्लोप निकालने के लिए सिंपल tan थीटा करते हैं तो आपके पास स्लोप की वैल्यू आ जाती है किसी भी स्ट्रेट लाइन की। अगर आपके पास एंगल ना हो, उसकी जगह दो कोई पॉइंट्स गिवन हो स्ट्रेट लाइन के, तो आप उन दो पॉइंट्स की मदद से स्लोप निकाल सकते हैं, that is y two minus y one upon x two minus x one. इसी तरीके से आपके पास कोई भी दो स्ट्रेट लाइंस अगर आपस में पैरेलल हैं तो पैरेलल कंडीशन के मुताबिक दोनों का स्लोप इक्वल होता है, और अगर कोई भी दो लाइंस आपस में परपेंडिकुलर हैं तो उन दोनों के स्लोप का प्रोडक्ट हमेशा माइनस वन के बराबर आएगा। इसी तरीके से अगर आपको एंगल निकालना है दो लाइंस के दरमियान, दो स्ट्रेट लाइंस आपको गिवन है, उनके स्लोप्स आपके पास मौजूद हैं, तो उन दोनों लाइंस के दरमियान एंगल निकालने के लिए आप tan theta is equal to plus minus m one minus m two upon one plus m one into m two. अब चलते हैं क्वेश्चंस की तरफ। In question number 2 we have to find the equation of the locus of a moving point such that, अब अगले तमाम पार्ट्स आपके पास गिवन है, मैं यहाँ पर फिफ्थ पार्ट डिस्कस कर रहा हूँ। फिफ्थ पार्ट में आपसे कहा है moving point such that the slope of the line joining the point to A, point को यहाँ पर मैं P कंसीडर कर रहा हूँ, P से लेके A तक का आपके पास एक लाइन है, इस 3 टाइम्स द स्लोप, ये आपके पास दूसरी एक लाइन है जिसका स्लोप 3 टाइम्स है of the line joining the point to B, यानी कि आपके पास P से लेके B तक एक लाइन है, उसका स्लोप और P से लेके A तक की जो लाइन का स्लोप है, इनके आपस में रिलेशन सवाल में गिवन है। Solution, let P x comma y is the moving point, A x one y one, B x two y two, ये आपके पॉइंट सवाल में गिवन है। यहाँ पर आपने कहा कि m one is the slope of line P to A and m two is the slope of line between P and B। तो P से लेके A तक m1 कह रहे हैं, P से लेके B तक आप m2 कह रहे हैं। गिवन कंडीशन आपके पास है m1 is equal to 3 times of m2। अब आप m1 और m2 का फार्मूला पुट कर दें जो अभी हमने डिस्कस किया था। m1 आपके पास स्लोप है पॉइंट से लेके A तक, तो आपके पास y1 minus y upon x one minus x, और m2 आपके पास पॉइंट से लेके B तक की लाइन का स्लोप है, यानी y2 minus y upon x two minus x. आपके पास x one y one x two y two given है, x और y की वैल्यू आपके पास नहीं है, आप वैल्यूज़ जो जो गिवन है वो पुट कर दें। आपके पास 3 minus y upon one minus x is equal to 3 times of 1 minus y upon 3 minus x. आपस में आप क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, आपके पास सॉल्यूशन के बाद Three minus y into three minus x is equal to three times of one minus y into one minus x. आप ब्रैकेट को सॉल्व कर लें। आफ्टर सोल्यूशन आपके पास two x y is equal to six, यानी कि x y is equal to six upon two and x into y is equal to three. ये आपके पास एक इक्वेशन आ गई जो आपके सवाल में पूछी गई थी। आपसे कहा था कि इक्वेशन मालूम करें, तो यहाँ पर आपने इस मेथड से इक्वेशन फाइंड आउट कर ली। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। In question number ten, the line through given two points, आपके पास यहाँ दो पॉइंट्स गिवन है, let suppose A and B. आपके पास एक लाइन ड्रॉ की जा रही है ए से लेके बी तक, is perpendicular to the line through, ये आपको दो पॉइंट्स गिवन है, let suppose C and D. तो आपके पास first line L one is perpendicular to the second line L two. Find x. यहाँ पर जो आपके पास डी पॉइंट में एक्स कॉमा थ्री है, आपको ये एक्स की वैल्यू निकालनी है। तो for first straight line let A and B are the given two points. If M one is the slope of first line that is L one, then according to slope formula आपके पास m one is equal to y two minus y one upon x two minus x one. X one y one आपके पास मौजूद है, एक्स टू वाई टू भी मौजूद है। वैल्यूज पुट करें, आपके पास स्लोप यहाँ पर सॉल्व करने के बाद आएगा सेवन अपॉन फाइव। तो m one is equal to seven upon five, ये आपके पास फर्स्ट लाइन का स्लोप आ गया। अब फॉर सेकंड स्ट्रेट लाइन आप इसको लेट कर लें C and D, x dash y dash, x double dash y double dash, ये आपके पास दो पॉइंट्स गिवन है और इनका स्लोप आपस में एम टू होगा। सिमिलरली उसी तरीके से जिस तरह आपने पिछले स्लोप को निकाला है, यहाँ पर आप उसी तरीके से स्लोप निकालेंगे, दैट इज़ एम टू। जब आप वैल्यूज़ पुट करेंगे आपके पास m two will be equal to four upon x minus four. आपको सवाल में कहा था कि बोथ लाइंस आर परपेंडिकुलर, तो यहाँ पर परपेंडिकुलर कंडीशन आप अप्लाई करेंगे, that is m one into m two is equal to minus one. अब आपके पास एल वन और L two both were perpendicular to each other, it means कि दोनों का स्लोप का प्रोडक्ट भी माइनस वन के बराबर आएगा। आप वैल्यूज पुट कर दें, seven multiply four is equal twenty eight, five into x five x minus five four ज़ार ट्वेंटी, तो आपके पास twenty eight upon five x minus twenty is equal to one. Cross multiplication करेंगे आप, आफ्टर सोल्यूशन आपके पास five x is equal to minus eight, यानी x is equal to minus eight upon five. आपसे सवाल में कहा था कि आपने x की वैल्यू फाइंड करनी है, तो आप इस मेथड से सॉल्व करेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। In question number eleven, using slopes prove that three points are the vertices of right triangle. यहाँ पर आपको तीन वर्टाइसेस गिवन है एक राइट एंगल ट्राइंगल के। अब तीन वर्टाइसेस आपको गिवन है, इट मींस कि जो इस राइट एंगल ट्राइंगल की तीन साइड्स हैं, side A B, side B C and side A C, ये तीन स्ट्रेट लाइंस आपके पास मौजूद हैं।
अब किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल की दो लाइंस आपस में हमेशा परपेंडिकुलर होती हैं। अगर आप इनके स्लोप्स निकालेंगे तो अगर कोई भी आपके पास दो लाइंस परपेंडिकुलर हैं तो it means इन दोनों का स्लोप माइनस वन के बराबर होगा। तो मेरे पास अगर कोई भी साइड, यहाँ पर तीन साइड्स मौजूद हैं, इनमें से कोई सी भी दो साइड्स आपस में प्रोडक्ट माइनस वन के बराबर देंगी तो यहाँ पर आपका सवाल प्रूव हो जाएगा कि आपके तीनों points are the vertices of a right angle triangle. तो अब आप यहाँ पर स्लोप्स निकालेंगे अकॉर्डिंग टू स्लोप फार्मूला। सबसे पहले आप slope of side A B, तो आपके पास साइड ए बी का फॉर्मूला होगा y two minus y one upon x two minus x one. Values जब आप पुट करेंगे आपके पास slope of side A B will be equal to five upon nine. इसी तरीके से अब आप दो स्लोप्स जो रह गए वो निकालेंगे। Slope of side B C, तो इसका फॉर्मूला होगा y three minus y two upon x three minus x two. Values put करेंगे, आपके पास स्लोप आ रहा है minus two upon seven. Similarly तीसरी वैल्यू अब आप निकालेंगे थर्ड स्लोप के लिए, slope of side A C, इसका formula y three minus y one upon x three minus x one. जब आप इसको सॉल्व करेंगे, वैल्यूज पुट करेंगे, आपके पास आंसर आ रहा है slope of side A C is equal to seven upon two. अब आपके पास तीन स्लोप्स मौजूद हैं, slope of side A B, side B C and side A C. अगर आप यहाँ पर गौर करें तो आपके पास साइड बी सी और साइड ए सी का प्रोडक्ट माइनस वन के बराबर आ रहा है। आप दोनों साइड के स्लोप का प्रोडक्ट लेंगे, यानी कि दोनों साइड्स को आपने मल्टीप्लाई करवा देना है इनके स्लोप को, तो आपके पास आंसर यहाँ पर माइनस वन के बराबर आ रहा है। अब किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में दो साइड्स लाजमी परपेंडिकुलर होती हैं एक दूसरे के, तो it means के given points were the vertices of a right angle triangle. यहाँ पर आपके पास इस तरीके से ये प्रूव हो जाता है कि दो साइड्स आपको यहाँ पर परपेंडिकुलर कंडीशन प्रूव करके दे रही हैं, सेटिस्फाई करके दे रही हैं। तो इस तरीके से आप यहाँ पर इसको सॉल्व करेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। In question number 15 we have to find the measure of the angle from a line with slope minus two upon three to first part y axis, second part x axis. यहाँ पर आपको कहा गया है कि आपके पास एक लाइन है, उसका स्लोप गिवन है, आपको एंगल मालूम करना है from the line towards x axis and from the line towards y axis. तो यहाँ पर आपके पास फर्स्ट पार्ट बाद में हम सॉल्व करेंगे, सेकंड पार्ट में पहले सॉल्व कर रहा हूँ। For the angle from given line to x axis आपको स्लोप गिवन है माइनस टू अपॉन थ्री, इसको आप एम वन कंसीडर करेंगे। अब एम वन आपके पास गिवन है और आपको पता है कि जो आपका एक्स एक्सिस है ये भी एक स्ट्रेट लाइन रिप्रेजेंट कर रहा है और इसका स्लोप ज़ीरो के बराबर होता है। तो आपके पास यहाँ पर दो स्लोप्स गिवन है, एम वन और आपने एक्स एक्सिस के स्लोप को एम टू लेट कर लिया है। तो यहाँ पर आप according to the formula for angle between the lines use करेंगे। यहाँ पर आपके पास एंगल थीटा वन कंसीडर किया जा रहा है from the given line towards x axis.
फार्मूला आपके पास होता है tan theta one is equal to M two minus M one upon one plus M two into M one. अब प्लस माइनस का साइन हम तब यूज़ करते थे जब हमारे पास क्लैरिटी नहीं होती थी कि आपकी जो लाइन है वो एंगल कहाँ से बना रही है, either from the line towards the x axis और from the x axis toward the line. यानी कि मेरे पास अगर एक्स एक्सिस है और एक स्ट्रेट लाइन है, अब एंगल मेरे पास या तो स्टार्ट हो रहा है लाइन से टुवर्ड एक्स एक्सिस या एक्स एक्सिस से स्टार्ट हो रहा है टुवर्ड्स द लाइन। अगर ये क्लैरिटी नहीं है तो हम प्लस माइनस साइन यूज़ करते हैं। अगर क्लैरिटी है तो हमारे पास फॉर्मूला फिक्स हो जाता है, यानी कि M two minus M one means आपके पास एक्स एक्सिस माइनस लाइन, यानी आपका फाइनल माइनस इनिशियल पॉइंट। तो फाइनल पॉइंट आपका एक्स एक्सिस है, इनिशियल पॉइंट आपका गिवन लाइन है। तो यहाँ पर आपके पास एम वन एम टू की वैल्यूज़ मौजूद हैं, पुट करेंगे। जब आप वैल्यूज़ पुट करेंगे तो सोल्यूशन के बाद आपके पास tan theta one will be equal to two upon three, यानी कि theta one will be equal to tan inverse two upon three. आपके पास थीटा वन एंगल आ गया thirty three point six nine degrees. यहाँ पर आपने सेकंड पार्ट सॉल्व कर लिया। फर्स्ट पार्ट पे आप आएंगे तो for the angle from given line to y axis, आपके पास अब वाई एक्सिस के लिए डायग्राम समझना यहाँ पर लाजमी है। मेरे पास वाई एक्सिस मैंने यहाँ रिप्रेजेंट किया है, आप इसको भी ले सकते हैं। आपके पास ये एंगल हो जाएगा। तो मेरे पास यहाँ पर थीटा वन एंगल था from the line toward x axis. अब थीटा टू मेरे पास एंगल है from the line towards y axis. अगर आप डायग्राम पे गौर फरमाएं तो आपके पास थीटा वन एंगल आपने पिछले पार्ट में निकाल लिया है और एक्स एक्सिस से लेके वाई एक्सिस तक का जो एंगल है that is equal to ninety degrees. ये एंगल हमेशा फिक्स होता है विच इज़ नाइन्टी डिग्री। मैं अगर अपने थीटा वन में नाइन्टी डिग्री ऐड करवा दूं तो मेरे पास थीटा टू आराम से आ जाएगा। तो यहाँ पर थीटा टू का फॉर्मूला है नाइन्टी डिग्री प्लस थीटा वन। आपके पास थीटा वन की वैल्यू मौजूद है, सिंपली ऐड करवा दें, आपके पास one twenty three point six nine degrees ये एंगल आ जाएगा from the line towards y axis. तो यहाँ पर आपके पास इस तरीके से इस सवाल को सॉल्व किया जा सकता है। आप यहाँ चाहें तो पिछले मेथड की तरह, यानी कि पिछला पार्ट जो मैंने करवाया उस मेथड के थ्रू भी कर सकते हैं, लेकिन आपको सॉल्व करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा क्योंकि आपका जो वाई एक्सिस है इसका स्लोप वन अपॉन ज़ीरो यानी कि इन्फिनिटी होता है। इसलिए बेहतर है कि आप इसमें ज्योमेट्री की मदद लेके सॉल्व कर लें। उम्मीद है आपको ये सवालात क्लियर हो गए होंगे।